हाई गाईज वेल्कुम लाज्ट में टीशन मेरा नाम है नेलसिन और आज हम लोग कांटिन्यू करने वाले हैं mmc ठीक है तो आज का हमारा टॉपिक होगा एक्सेलरो मीटर एक्सेलरो मीटर क्या होता है डिवाइस इसके नाम में दिया हुआ है डिवाइस इस यूश्ट फॉर मैजरेंग दीके तो थोड़ने के लिए हम लोग यह दिवाइस यूश्ट किया जाता है अब आप्सरांटिं में टाइप होता है ठीक है तो उसनी में टाइप का 1 लोग देखेंगे उसका कंस्ट्रक्शन देखेंगे उसके ड्वांटेज के देखेंगे आज का वीडीओ आपके आपकेकेट करें स्कूलबू इसका दाइग्रांब कि इसका कंस्रांट्रंक्षिण प्लस इसका वोकिंग और जबते हैं लोग नाम से इसके टाइप्स बता चल जा जएगा मतलब क्या यूज होता है उसमें पीजवएलेक्रिट में पीजवएलेक्रिक Material यूज होते है Seasmik type में आपको Damper यूज होगा और Strain Gauge type में Simple है Strain Gauge यूज होगे ठीक है? सबसे भाली बात हमारा यूज होता है पीजवएलेक्रिक क्रीस्टल पीजो एलेक्ट्रिक क्रिस्टल सेम होता है पीजो एलेक्ट्रिक क्रिस्टल का हम लोग का एक क्वालिटी होता है अगर आप उस पर स्ट्रेन लगाओगे तो आपको इलेक्रिसिटी प्रड्यूस होगा स्ट्रेन आपका कंप्रेशन भी हो सकता है इसमें हम लोग compression use करते हैं, अब समझे हमारा acceleration up down moment में, ठीक है, अब ये दो electrodes मैं piezoelectric crystal के आजब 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 में लगा देता हूँ, और यहाँ से मुझे output voltage मिलेगा, ठीक है, यहाँ पर mass है हमारा, यह उसका productive can है उपर, यहाँ पर उसके support से आजब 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 acceleration नीचे हुआ, press होगा, strain में आएगा और उस strain के विज़े से electricity generate होगा, और उस electricity को proportion करके हम लोग acceleration find out करेंगे, करेक्ट, ठीक है, अब यहाँ लोग इसका देखिंगे, advantages, disadvantages, advantages है, high output impedance, 10 hertz to 50 kilohertz, frequency है इसका, इसका sensitivity high है, अब इसका disadvantages देखिंगे हम लोग, sensitive to temperature, ठीक है, piezoelectric crystal, sensitive to temperature and subject to hysteresis, hysteresis क्या होता है, loading और unloading में फरक होता है, loading के टाइम पे measurement अलग मिलता है, और unloading के टाइम के आपको measurement अलग मिलता है, तो वो hysteresis इसमें पाया जाता है, next देखिंगे हम लोग, seismic type, seismic type simple है, mass है, damper है, spring है, अब damper और spring system हम लोग ने पहले ही, dom में देखा है, damper और spring system जैसा ही है, अब समझो, acceleration मेरा उपर नीचे है, ठीक है, mass मेरा spring के वज़े से उपर जाएगा, damper उसको, dampen करेगा, उसका movement, यह हमारा acceleration, और जो movement होता है इसका, वो हमारा displacement transducer, जो हम लोग ने यहाँ पर रखा है, वो read करता है, ठीक है, वो displacement transducer का जो reading आता है, उसको proportionate करके, calculate करके, हम लोग को acceleration मिल जाता है, displacement transducer, mass, और एक बार देख लो, mass है, उपर नीचे होगा, acceleration के हिसाब से, यह जो भी housing part है, यह जो work piece है हम लोग, जिसका हम लोग को, शब्दो एक shaft का acceleration दूढना है, तो shaft के उपर हम उसको connect करेंगे, जैसे वो shaft हिलेगा, वैसे acceleration होगा, acceleration होगा, mass हिलेगा, mass हिलेगा, spring के वज़े से, और damper के वज़े से, वो इतना ही portion में होगा, अब जितना उसका displacement होता है, वो displacement, displacement transducer, measure कर लेते हैं, और उस displacement transducer के measurements हम लोग को मिलेगा, acceleration, simple, अब इसका, advantage है, measures vibration with respect to reference point, एक reference point दो, तो वो measure कर लेगा, उसका एक, disadvantageous, slow response, और only useful for low frequency application, simple है, next देखेंगे हम लोग, last type हमारा, strain gauge, अब इसमें जादा कुछ दिया नहीं है, बस strain gauges, simple सी बात है, यह हमारा strain gauge है, यह हमारा suspect mass है, जो हम लोगे last में use किया था, और यह housing और base plate, इसमें, same है, acceleration होता है, यह उपर नीचे होता है, लेकिन, इसमें आपको गिनते है, strain gauges से, अब यह strain gauge का जो reading है, यह जाता है, wheatstone bridge पे, wheatstone bridge से, हम लोग को मिलता है, acceleration, converted from current, क्योंकि wheatstone meter bridge आपको current ढूनके देता है, और उससे हम लोग proportion में acceleration ढूनते हैं, तो यह था हमारा accelerometer पे video, guys अपको यह video अगर helpful लगा, तो प्लीज वीडियो को like करो, चैनल को subscribe करो, अगर आपको कोई doubts है, तो उसको comment section में पूछना, अगर आपको notes और अलग-अलग subjects, courses पे videos चीए, तो हमारी website को visit करो, lastmomentution.com और आज के लिए इतना ही, thanks for watching guys, कर दो बपलेशना ही, तो यह जिए।